ऐसी कौन सी चीज़ है जिसकी मदद से आप अपने ब्लॉकेजेस को कम कर सकते हैं या फ्यूचर में ब्लॉकेज नहीं हो उससे बच सकते हैं या हार्ट अटैक की कोई रिस्क हो उससे बच सकते हैं, शरीर के अंदर अगर ट्राइग्लिसराइड बढ़ गया हो उसे कम कर सकते हैं, आपके शरीर के अंदर गुड कोलेस्ट्रॉल अगर कम हो गया हो उसे आप इजी तरीके से बढ़ा सकते हैं। इसके साथ ही साथ ये आपके हड्डियों के दर्द के लिए, जोड़ों के दर्द के लिए, आपकी स्किन के लिए, आपके बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होता है। देखिए, अगर आप चाहते हैं आपके हार्ट के अंदर नसों के अंदर ब्लॉकेज नहीं आए, अगर आप चाहते हैं आपके आर्टरी साफ रहें, आप चाहते हैं शरीर के अंदर कोलेस्ट्रॉल जमा नहीं हो, अगर आप चाहते हैं हार्ट के अंदर छोटी-छोटी कैपिलरीज के अंदर कोलेस्ट्रॉल जमा नहीं हो, ट्राइग्लिसराइड नहीं बढ़े, बैड कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़े, तो आपको ये वीडियो एक बार ज़रूर पूरा समझना चाहिए, क्योंकि ओमेगा 3 फैटी एसिड्स का आपने कहीं ना कहीं नाम जरूर सुना होगा। ओमेगा 3 फैटी एसिड्स होते क्या हैं? एक न्यूट्रिएंट्स है और ये, ये दो प्रकार के होते हैं, जिसमें EPA और DHA जो आपको एनिमल सोर्स से मिलते हैं, यानी कि जो समुद्री मछलियां हैं, फिशेस हैं, उनके अंदर सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। दूसरा, ये प्लांट वेस्ट में नट्स हैं या फिर सीड्स हैं, उनके अंदर आपको देखने को मिल जाता है। सबसे पहले बेनिफिट्स के बारे में बात करें, सबसे पहला बेनिफिट होता है ये आपके हार्ट के अंदर ब्लॉकेजेस को कम करने में मदद करता है, यानी कि जो हार्ट की छोटी-छोटी कैपिलरीज हैं उनके अंदर हाई कोलेस्ट्रॉल होने की वजह से ब्लॉकेज होने की संभावना बढ़ जाती है, उस कंडीशन को ये कम करने में सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। शरीर के अंदर बैड कोलेस्ट्रॉल बढ़ रहा है जो आपके नसों के अंदर जम करके यानी आर्टरीज के अंदर जम करके ब्लॉकेज होने की संभावना को बढ़ा देता है, और ओमेगा 3 फैटी एसिड लेने से आपके शरीर के अंदर बैड कोलेस्ट्रॉल धीरे-धीरे कम होना स्टार्ट हो जाता है। और आपको पता हो, जब बैड कोलेस्ट्रॉल कम होता है तो हमारे शरीर के अंदर HDL यानी गुड कोलेस्ट्रॉल बढ़ना स्टार्ट होता है। तो ये इनडायरेक्टली आपके शरीर के अंदर गुड कोलेस्ट्रॉल को भी बढ़ाता है और ये बैड कोलेस्ट्रॉल को भी कम करता है। इसके अंदर ऐसी प्रॉपर्टीज होती हैं जो आपके हाई ब्लड प्रेशर को मेंटेन करने में मदद करता है, यानी कि जिनको हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम है, जिनका बी.पी बढ़ा हुआ है, उनको कई सारी बीमारियां ब्लड प्रेशर की वजह से होने के रिस्क होते हैं, ऐसे स्थिति में ओमेगा 3 फैटी एसिड शरीर के अंदर ब्लड प्रेशर को कम करने में मदद करता है। दूसरा इसका सबसे बढ़िया फायदा ये होता है आर्टरीज के अंदर स्मूथनेस बढ़ाता है। इसका तीसरा फायदा होता है बोन्स और जॉइंट्स में। दोस्तों, जिनको बढ़ती हुई उम्र के साथ जिनकी हड्डियां खोखली हो जाती हैं, जिसे हम ऑस्टियोपोरोसिस के नाम से जानते हैं, उसके रिस्क को भी ये कम कर देता है। साथ ही साथ ये हमारी हड्डियों को स्मूथ बनाता है और हमारी हड्डियों को मजबूत बनाने में बहुत ही ज़्यादा फुल होता है।
इसका फोर्थ मेजर बेनिफिट होता है हमारे स्किन पर गोरापन आता है, ग्लो आना स्टार्ट हो जाता है। तो अगर आप चाहते हैं हमारे स्किन पर ग्लो रहे, हमारी हड्डियां मजबूत रहें, हड्डियों में कोई इन्फेक्शन नहीं हो, हमारा हार्ट स्वस्थ रहे, हार्ट के अंदर कोई ब्लॉकेज नहीं हो, तो ओमेगा थ्री फैटी एसिड आपको ज़रूर उपयोग करना चाहिए। दोस्तों ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स के बहुत ज़्यादा सोर्सेस नहीं हैं, इसके केवल दो सोर्स होते हैं, जिसमें एक होता है एनिमल सोर्स, दूसरा होता है प्लांट सोर्स। जब वो फिश का सेवन नहीं करते हैं तो ऐसी स्थिति में हमारे शरीर के अंदर ओमेगा थ्री की कमी हो जाती है। अगर आप इसका अल्टरनेटिव देखना चाहें तो मैं आपको फाइटिका ओमेगा हंड्रेड कैप्सूल्स रिकमेंड करना चाहूंगा, क्योंकि इनके अंदर आपको ऐसी चीजें मिल जाती हैं जिसमें स्पेशली ईपीए डीएचए मिलाया गया है, और ईपीए और डीएचए बहुत ज़्यादा हमारे शरीर के लिए उपयोगी होता है। अगर हम बात करें इसके अंदर ईपीए कितना मिलाया गया है तो 360 मिलीग्राम ईपीए मिल जाता है, डीएचए 240 मिलीग्राम मिल जाता है और साथ ही साथ इसके अंदर फैटी एसिड 400 मिलीग्राम मिल जाते हैं। तो अगर आप चाहते हैं आपके शरीर के अंदर फैटी एसिड्स बने रहें, आपके शरीर से ब्लॉकेज जैसी प्रॉब्लम्स कम हो जाए, तो आपको ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। ये आपके हार्ट के ब्लॉकेजेस से हार्ट की हेल्थ को मेंटेन करता है, ये आपके शरीर के अंदर मसल्स पेन को कम करने में मदद करता है और ये आपके शरीर के अंदर इन्फ्लेमेशन को कम करने में मदद करता है, यानी सूजन अगर कहीं हो रही होती है उसे कम करने में मदद करता है। ये आपके शरीर के अंदर एक अच्छी एनर्जी प्रोवाइड कराता है, ये आपके शरीर के अंदर जॉइंट्स की हेल्थ को मेंटेन करता है, ये आपके शरीर के अंदर बहुत सारी ऐसी अनयूजुअली प्रॉब्लम्स होती हैं उन्हें भी दूर करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। और ये आपके इम्यून सिस्टम को स्ट्रांग बनाता है, यानी कि जिनका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग नहीं होता है, जिनको बार-बार बीमार हो जाते हैं, ऐसे लोगों के लिए भी बहुत ही ज़्यादा उपयोगी और हेल्दी माना जाता है। इसका एक कैप्सूल सुबह और एक कैप्सूल शाम को आप उपयोग कर सकते हैं। अगर आप इसे परचेस करना चाहते हैं, इसकी परचेस लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दी हुई है, जहां से आप Amazon, Flipkart और अदर ई कॉमर्स वेबसाइट की मदद से इसे बाय कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं पांचवें फायदे के बारे में, जो आपको बहुत ही ज़्यादा और बहुत ही इफेक्टिव तरीके से आपको समझना चाहिए, क्योंकि ये ब्रेन फंक्शंस को इम्प्रूव करता है। यानी कि अगर हम डीएचए लेते हैं, अगर हम शरीर के अंदर ओमेगा थ्री फैटी एसिड का सेवन करते हैं, ब्रेन को ये शार्प करता है, हमारे ब्रेन को ये तेज बनाता है। और आपने देखा होगा जिनके शरीर के अंदर, जिनके अंदर भी ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स की कमी होती है, उनको भूलने की आदत हो जाती है और दिमाग से संबंधित कई सारी प्रॉब्लम्स उनको स्टार्ट हो जाती हैं।
अगर हम बात करें इसे नेचुरल तरीके से कैसे ले सकते हैं, तो आपको दो चीज़ें आप ले सकते हैं, जिसमें आपको फ्लैक्स सीड्स ले सकते हैं, क्योंकि फ्लैक्स सीड्स के अंदर भी आपको ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स मिल जाता है और आपको पंपकिन सीड्स के अंदर भी ये मिल जाता है, सनफ्लावर सीड्स के अंदर भी आपको ये मिल जाता है। लेकिन इसके साथ में एक प्रॉब्लम ये है कि इन सभी नेचुरल चीज़ों के अंदर, यानी जो प्लांट बेस्ड सोर्स हैं, इनके अंदर A L A fatty acids मिलते हैं जो आपके शरीर के लिए इतने ज़्यादा अच्छे नहीं होते हैं। और आपको जो फिशेस के अंदर मिलते हैं, जो आपको एनिमल सोर्सेस के अंदर मिलते हैं, उनके अंदर ई पी ए और डी एच ए मिलते हैं, जो आपके शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होते हैं। जैसा कि आपने प्रेगनेंसी में देखा होगा, जो प्रोडक्ट दिए जाते हैं, जो प्रेगनेंसी में पाउडर्स दिए जाते हैं, उसमें आपने एक कॉमन चीज़ देखी होगी, डी एच ए। डी एच ए जो वही डी एच ए होता है जो हमारे बच्चे के ब्रेन को शार्प करने में, बच्चे के ब्रेन को स्ट्रॉन्ग करने में, तेज करने में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। सो फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं कि आपके शरीर से सभी प्रॉब्लम्स दूर हो जाएं तो आपको ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स का एक बार ज़रूर उपयोग करना चाहिए और आप इसे रेगुलर बेसिस पर ज़रूर उपयोग करें, क्योंकि हमारी डाइट के अंदर ऐसी कई सारी चीज़ें हैं जो अभी तक हमने ऐड नहीं की हैं और हमें पता भी नहीं है कि हमें क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। सो फ्रेंड्स, मैं फिर मिलता हूं इसी तरह के किसी इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। कुछ पूछना चाहें तो कमेंट कीजिएगा। मैं फिर मिलता हूं, तब तक के लिए मुझे विदा दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thanks for watching, have a nice day.